durg सीएसपी ने पटाखा व्यापारियों की ली बैठक, वहीं अवैध रूप से फटाखा व्यवसाय करने वालों पर कार्यवाही किए जाने के दिए निर्देश।
त्योहार सीजन के मद्देनजर durg सीएसपी मणिशंकर चंद्रा ने फटाखा व्यापारियों की बैठक ली। वहीं बैठक में मौजूद व्यापारियों को durg सीएसपी ने सुरक्षा से संबंधित दिशा निर्देश दिए। साथ ही अवैध रूप से पटाखे बेचते पाए जाने पर वैधानिक रूप से कार्रवाई किए जाने की बातें कही। गौरतलब है कि आगामी त्योहारी सीजन को देखते हुए सभी फटाखा व्यापारियों को शहर में लागू आचार संहिता के नियम के साथ सभी मानक एवं मापदंड को मानने दिशा निर्देश दिए गए हैं। आने वाले चुनाव से संबंधित जानकारियाँ दी। साथ ही कहा कि सभी दुकानदार अपने दुकानों के सामने सेफ्टी का विशेष रूप से ख्याल रखें। इस संबंध में फटाखा व्यवसायी और durg सीएसपी ने प्रतिक्रिया दी।
जो है सीएसपी से चर्चा हुई।
एक्चुअली मुख्य रूप से स्थायी पटाखा दुकान वालों की सबसे बड़ी समस्या अस्थायी पटाखा दुकान जो गली गली और अलग अलग चौक चौराहे पे, स्पेशली durg का सबसे मतलब बड़ा मार्केट इंदिरा मार्केट है, यहाँ भी लोग बड़े बड़े पंडाल लगा के, पटाखा अस्थायी पटाखा बना के बिना लाइसेंस के और उससे विस्फोटक अधिनियम का दुरुपयोग करते हुए वो लोग दुकान लगाते हैं। आदरणीय सीएसपी साहब ने हम लोगों को पूर्ण रूप में सहयोग करने के लिए दिया है। जैसे कि स्टेशन के पास में महाराजा चौक, महाराजा चौक, बोरसी चौक, यहाँ पे बड़ी-बड़ी दुकानें लगा के इससे दो प्रकार का नुकसान होता है कि जो कि चिल्लर पटाखा दुकान के लिए यथावत निर्धारित किया गया है मल्टीपर्पज़ गवर्नमेंट स्कूल के इधर में, उनके व्यापार भी प्रभावित होते हैं और जो बड़े स्थायी पटाखा दुकान वाले उनका भी प्रभाव होता है। उससे ज़्यादा मतलब चिंता का विषय है कि किसी प्रकार की दुर्घटना घट जाती है तो उनके पास में ऐसे बचाव के कोई उपाय नहीं रहते, उसको पूरी जिम्मेदारी जो है वो आम जनता को भुगतनी पड़ती है। तो हमारा सोचना है कि सीएसपी साहब ने हमको पूरा आश्वासन दिया है कि इस बार पायलटिंग करके अस्थायी पटाखा दुकान को जिन गुमटी वालों को उन्होंने कहा कि भाई देखो गरीब हैं, छोटे हैं, और यदि पाँच सौ हज़ार रुपये का मिल बेचते हैं तो उसके लिए हमने भी कहा साहब हम किसी के पेट पे लात नहीं मारना चाहते हैं। हमारा कहना कि यदि ऐसी दुकानें लगाते हैं तो हमारा सहयोग रहेगा उनको, मगर जो पंडाल लगा के स्थायी पटाखा दुकान की बराबरी में यदि दुकान लगा के बैठेगा तो स्वाभाविक हमारा व्यापार में नुकसान होता है और व्यापार के नुकसान के साथ जनहित का भी नुकसान हो सकता है। उस संभावना को देखते हुए हमने सीएसपी साहब से बात की है और उन्होंने यथावत सहयोग देने का पूर्ण आश्वासन दिया है।
अभी आगामी त्योहारों को देखते हुए पटाखा व्यवसायियों का मीटिंग लिया गया। मीटिंग में उन्होंने अपनी जो समस्याएं हैं, पार्किंग की समस्याएँ और अन्य जो समस्याएं मैं बताई उनको सुना गया। साथ ही उनको सुरक्षा संबंधी हिदायत दी गई। उनको बताया गया कि सुरक्षा जो मानक है उनका पालन करना अनिवार्य रहेगा। इसके अलावा जब आप कहीं पे भी दुकान लगा रहे हैं या छोटे जो पटाखा व्यवसायी हैं उनको अगर पटाखा सप्लाई करते हैं तो प्रॉपर उनके जो परमिशन है उसको चेक करेंगे और उसी के आधार पर उनको पटाखा सप्लाई करेंगे। अवैध रूप से अगर कोई पटाखा व्यवसाय करते पाया जाता है तो उसके खिलाफ नियमानुसार जो कार्रवाई है वो करेंगे हम।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.